टांगे पसार के मुन्नू मियाँ भी जुट गए लुंगी उतार के।
वाह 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 क्या बात।
हेलो फ्रेंड, Kamar Ki Naap। यहाँ पे मेन किरदार निभा रही सनाया सिद्ध कौर, जो कि चिन्नी का किरदार निभा रही, और आयुषी जायसवाल जो कि कजरी। और यहाँ पे उसका हस्बैंड है कजरी का। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो शादी हो जाती है, शादी होने के बाद लड़की को बोला जाता है कि तू ब्लाउज सिल। तो ब्लाउज सिलती, वो ऐसा ब्लाउज सिलती है जो बेकार तरीका। तो उसकी जो सास है वो डांटने आ जाती है, बोलती है कि क्या सिल रहे हो तुम, हैं? अगर ऐसे सिलोगी तो कब तक सीखोगी तुम सिलना? तुम अच्छे से सिलोगी तो ज़्यादा लोग कस्टमर भी ज़्यादा आएंगे, और मैं तो अपने घर के ही नहीं सिल पा रही तो कस्टमर की क्या सिल पाएगी तू, हैं? अरे मैं बाहर इसलिए नहीं सिलवाती हूँ क्योंकि कटोरी इधर की इधर लगा देते, बाहें आधी छोटी बड़ी कर देते हैं ऊपर से नीचे तक, मतलब वो उधर के लोग भी ऐसा करते, और तू तो ऐसे सीख ही नहीं पा रही, कब तक सीखेगी? कि माँ जी मैं कर लूँगी। अरे कब तक करेगी माँ जी माँ जी? ऐसा थोड़ी होता है कि तुम कि लगाओ टाइम बहुत ज़्यादा। तो जो इतना दिन हो गया एक ब्लाउज सिलना था, उसमें भी तू ब्लाउज सही ढंग से सिल नहीं पा रही है, तो मैं क्या करूँ अब तेरा, हैं? उसके बाद नाइट में जब उसकी जो सास है वो खाना खाती है बेटे के साथ, तो वही बहू एक तो रोटी भी पकाती है, रोटी भी ला के देती है इनको दोनों को, खाओ रोटी खाओ। उसके बाद फिर ये बकना चालू कर देते, कब तक सीखेगी ये ब्लाउज सिलना ही नहीं आ रहा इसको, कब तक। अरे इससे तो छोटी वो ची, चिन्नी है, चिन्नी चिनकी, वो सीख गई, पर ये अब तक नहीं सीखी, वो इससे भी दो साल छोटी है। ठीक है यार। तो फिर उसका हस्बैंड बोलता है चिंकी का बाप भी टेलर है, इसलिए वो सीख गई टेलरिंग करना, वरना वो भी टाइम लगाती, तो ये भी सीखी जाएगी, तुम टेंशन क्यों लेती हो माँ। और फिर वो अंदर चली जाती है लड़की। तो बेचारी को देखो, टेलरिंग का काम भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, Kamar Ki Naap लेना, Kamar Ki Naap अगर सही हुई कि नहीं हुई, ब्लाउज सही हुआ कि नहीं हुआ, अगर सही नहीं हुआ तो आंटी मारेगी, ए आंटी, ए आंटी तारी ब्लाउज रे पाटी की रे पाटी की। आंटी की ब्लाउज फाटी जावे तो भी टेंशन, आंटी की ब्लाउज फाटी जावे तो पति ने बोले अरे थारे मारो थारो लाइने आवे मारो ब्लाउज है, यहाँ बैठो बैठो कई कर रो, ब्लाउज लेना मारो, बड़ो ब्लाउज बनाना आना जा। और पति को तो ऐसे बेइज्जती हस्बैंड को, तो हस्बैंड बेचारा दौड़ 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 करके टेलरिंग के पास जाता है। फिर टेलरिंग वाला बोलता है तेरी पत्नी को ही भेज, वो पत्नी को भेजता है, उसकी नाप लेता है, इसके कमर की यार कमर तो बहुत मस्त है तुम्हारी, फिगर अरे बस ज़्यादा फिट है यार ये तो, कितनी है थर्टी सिक्स कि थर्टी फाइव, ये छुरी मजवाइयो मने तो। तो ऐसे ही टेलरिंग वाले टेलर भी मजे लेते हैं। तो दोस्तों इसी तरह की Webseries और आज का वीडियो यहीं एंड करता हूँ। चैनल पे न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank.